हेलो फ्रेंड्स, मैं नहीं करूंगा आपको bore because I know you want to learn more. इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें so that you should have fun more. Friends, आज का जो मैं टॉपिक कवर करने जा रहा हूं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक और आसान भी है। उसको बोर्ड एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है, जिसका नाम है responsibilities of business towards government, यानी business की government के प्रति क्या जवाबदारी है। टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं मेरे बारे में आपको बता दूं, I am professor Rakesh Aswani. Study Tips channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें ताकि फ्यूचर वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic responsibilities of business towards government. Responsibility of business towards government में आगे बढ़ने से पहले हम देखेंगे government का क्या रोल है business के प्रति। Government business को, बिजनेसमैन को तरह तरह के इंसेंटिव्स यानी बेनिफिट्स प्रोवाइड करती है, सब्सिडीज वगैरह कई बार प्रोवाइड करती है। स्पेशली अगर आप एक्सपोर्ट ट्रेड में इन्वॉल्व हो तो सरकार आपको तरह तरह की कंसेशन वगैरह प्रोवाइड करती है। Government का काम है इकोनॉमिक डेवलपमेंट की ओर देखना ताकि देश की तरक्की हो सके, ताकि कॉमन मैन को बेनिफिट मिल सके, उसके इंटरेस्ट के लिए government काम करती है। तो government के प्रति business की क्या जवाबदारी है, एक एक करके हम पॉइंट्स देखेंगे। Point number one is timely payment of taxes. Friends, businessman ने समय समय पे जो भी टैक्सेस हैं पे करते रहने, तभी government कॉमन मैन तक बेनिफिट पहुंचा पाएगी, उसके लिए कई सारी चीजें कर पाएगी। Government को भी अपने प्रोग्राम चलाने होते हैं, कॉमन मैन को कई सारे बेनिफिट्स देने होते हैं, गरीब जनता तक मदद पहुंचानी होती है, तो ये हमारे टैक्स का पैसा ही लोगों तक पहुंचता है। तो टाइमली पेमेंट ऑफ टैक्सेस, चाहे वो इनकम टैक्स हो, वेल्थ टैक्स हो, कॉर्पोरेट टैक्स हो, कोई भी टैक्स हो, टैक्स समय पे भरना बहुत जरूरी है। Point number two is observing rules and regulations, यानी government एक्सपेक्ट करती है कि जो business community के लोग हैं वो रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करेंगे, रूल्स को ब्रेक करने की कोशिश नहीं करेंगे। इससे लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन भी बना रहेगा, करप्शन का लेवल भी कम होगा। Next point is point number three is earning foreign exchange. Government expect करती है कि बिजनेसमैन ज्यादा से ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज अर्न करके देंगे। कैसे अर्न करके देंगे फ्रेंड्स? ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट करना है। ज्यादा एक्सपोर्ट करेंगे तो ज्यादा से ज्यादा फॉरेन करेंसी हमारे पास आएगी। तो government को ये फॉरेन करेंसी क्यों चाहिए?
To pay for vital imports. Vital यानी इंपॉर्टेंट, कुछ लोग विट्ठल बोलते रहते हैं, विट्ठल एक भगवान का नाम होता है, वाइटल यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो कई बार क्या होता है, ज़रूरत की सामान को, ज़रूरत की चीज़ें जैसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा, कई सारी चीज़ें हम कई देशों से इंपोर्ट करते रहते हैं, तो हमें उनको फॉरेन करेंसी में पेमेंट करना होता है। तो सरकार बिजनेस community से एक्सपेक्ट करती है कि बिजनेसमैन ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेन एक्सचेंज अर्न करेंगे ताकि डेफिसिट ना हो बैलेंस ऑफ पेमेंट में, यानी फॉरेन एक्सचेंज की शॉर्टेज नहीं होनी चाहिए, ताकि सरकार को भी इंपोर्ट्स का पेमेंट करने में आसानी हो। Next point is economic development. Government cooperation चाहती है बिजनेसमैन का कि वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में हेल्प करेंगे। भाई देश की तरक्की होगी तो सबकी तरक्की होगी। फ्रेंड्स, कुछ लोग कहते हैं कि तरक्की तो हो रही है लेकिन महंगाई का लेवल बढ़ रहा है। तो महंगाई का लेवल बढ़ना अच्छी बात है कि बुरी बात है? यस, आंसर इज महंगाई का बढ़ना बहुत अच्छी बात है। कैसे? मैं एग्जाम्पल के जरिए समझाता हूं। सस्ताई में किसी के पास कुछ नहीं था। जब पच्चीस हजार की कार थी बहुत कम, कम लोगों के पास थी। आज लाखों रुपए की कार है, लाखों लोगों के पास है। सोचने वाली बात है। सस्ताई में किसी के पास कुछ नहीं था, महंगाई में सब रोते हैं, फिर भी बहुत कुछ एंजॉय करते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स वो कंज्यूम करते हैं, चीज़ें आपके सामने हैं। तो महंगाई अगर बढ़ रही है तो अकॉर्डिंगली लोगों की इनकम भी बढ़ी है। तो वो हिसाब से सरकार ने इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए काम करना है, प्रोग्राम चलाना है, तो वो बिजनेसमैन से क्या चाहते हैं कि आप हमें उसमें कोऑपरेट करोगे ताकि देश की तरक्की में इनका रोल होगा तो देश फटाफट से तरक्की करेगा और इससे सबको बेनिफिट होगा, समाज को बेनिफिट होगा। उसी से कनेक्टेड है point number five, implementing socio economic policies. अब सोशियो इकोनॉमिक पॉलिसीज क्या होते हैं फ्रेंड्स? सरकार कई तरह की योजनाएं चलाती है। हमारे देश में कई सारे सोशल प्रॉब्लम्स हैं, जैसे unemployment, poverty is one of the best example. अब पॉवर्टी को खत्म कैसे करेंगे? पॉवर्टी का मतलब पाव और रोटी की कमी नहीं होती है। पॉवर्टी यानी गरीबी। गरीबी किसको बोलते हैं? गरीब की वाइफ गरीबी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई, जोक्स अपार्ट, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हम पॉवर्टी की बात कर रहे हैं। तो पॉवर्टी कैसे खत्म होगी फ्रेंड्स? सबको नोट बांट दे में दो दो हजार के, गरीबी खत्म होगी? नहीं। पॉवर्टी खत्म करने का एक ही तरीका है और वो है, जल्दी बोलिए नहीं तो मैं बोल दूंगा, ओके मैं बोल देता हूं, वो है एम्प्लॉयमेंट। तो जॉब, अब government सबको जॉब नहीं दे सकती तो वो बिजनेसमैन से एक्सपेक्ट करती है कि वो समाज के लोगों को आप जॉब प्रोवाइड करेंगे। जॉब होगा, एम्प्लॉयमेंट होगा तो पैसा आएगा, पैसा आएगा तो गरीबी दूर होगी। तो ये government एक्सपेक्ट करती है कि business हमें कोऑपरेट करेगा in implementing socio economic policies.
Point number 6 is suggestions to the government. Suggestions to the government. अगर बिजनेसमैन को कुछ भी सजेशन देने रिगार्डिंग पॉलिसीज, लाइसेंसिंग पॉलिसी हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी हो, फॉरेन पॉलिसी हो, कोई भी पॉलिसी हो, तो बिजनेस community के लोग जो हैं वो सजेशन दे सकते हैं ताकि government को पॉलिसीज में चेंजेस लाने में, उसको अपडेट करने में, उसको फ्रेम करने में आसानी हो। Point number 7 is no favours, यानी रिश्वत देख के फेवर नहीं मांगना है। मंत्री लोगों को पैसा खिला के बोला हमारे फेवर में ये रूल पास कर दो, तो ऐसा नहीं करना है। इससे करप्शन का लेवल बढ़ता है और समाज को भी नुकसान होता है। तो इस तरह के कुछ भी फेवर्स नहीं मांगने हैं government से। Point number 8 is contributing to government treasury. Government treasury यानी एक सरकारी खजाने की हम बात कर रहे हैं। सरकार बिजनेसमैन से एक्सपेक्ट करती है, ये उम्मीद रखती है कि अगर देश के ऊपर कोई प्रॉब्लम हुई है तो उस टाइम पे बिजनेस community के लोग ज्यादा से ज्यादा दान देंगे, government ट्रेजरी में पैसा जमा करेंगे ताकि जरूरतमंद लोगों तक, अफेक्टेड पीपल तक सरकार मदद पहुंचा सके। जैसे ड्यूरिंग नेचुरल कैलेमिटीज की बात करें, रिसेंटली पेंडेमिक की बात करें, कोरोना वायरस की वजह से जो लॉकडाउन लगा, देश की हालात बहुत खराब थे, ऐसे समय पे कई सारे बिजनेसमैन ने कंट्रीब्यूशन दिया, government ट्रेजरी में पैसा जमा किया। और सबसे आगे आगे अगर हम बात करें तो आपने अजीम प्रेम, प्रेम जी का नाम सुना रहेगा या फिर आपने मिस्टर टाटा का नाम सुना रहेगा। उन्होंने कितने सारे करोड़ डोनेट किए ताकि सरकार को लोगों तक मदद पहुंचाने में आसानी हो। मिस्टर टाटा ने कई बार डोनेशन दिया है, समाज के लिए उन्होंने बहुत कुछ किया है। बाकी आप न्यूज़ वगैरह देखते हो तो उसमें आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो friends, these were the points covered in responsibility of business towards government. Friends, उम्मीद करता हूं कि ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा। Thank you all for your love and support.